हाय, मैं हूं डॉक्टर निपुणिका श्रीवास्तव और आज मैं अपनी वीडियो में आपसे बात करने वाली हूं Zincovit के बारे में। Zincovit, जैसे कि इसका नाम है, जिंक प्लस विटामिन मिलके बनता है Zincovit. Zincovit एक न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है जिसमें बहुत ही भरपूर मात्रा में मिनरल्स, विटामिन्स प्रेजेंट होते हैं जो कि हमारी body के लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं। Zincovit का कॉम्पोजिशन क्या-क्या होता है? इसमें biotin, chromium, copper, manganese, magnesium, selenium, niacinamide और भी बहुत सारे विटामिन्स जैसे कि vitamin B one, B two, B five, B six, B twelve, vitamin C, vitamin D three और vitamin E plus selenium छोटे अमाउंट में और एक मैजिक मिनरल जिसका नाम होता है जिंक इसमें प्रेजेंट रहता है। इसके साथ grape seed extract भी प्रेजेंट रहती हैं। Grape seed extract जो होता है वो एक anti-oxidant की तरह हमारी body में काम करता है। Zincovit हम कब प्रिस्क्राइब करते हैं? जब हमारी डेली डाइटरी इंटेक से प्रॉपर जिंक की मात्रा जो हमारी body में ज़रूरत हो या और भी विटामिन जो हमारी body के लिए असेंशियल हैं, अगर उनका absorption सिर्फ खाने से नहीं हो पाता है तब डॉक्टर्स सप्लीमेंट्स को रिकमेंड करते हैं। Zincovit में जो मैजिक मिनरल है वो होता है जिंक। जिंक हमारी body में बहुत ही हेल्पफुल वाले काम करता है, जैसे कि ये हमें हेल्प करता है सेलुलर बिल्डअप होने में या फिर सेलुलर repair होने में या फिर कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म में, या ये हमारे ऑल्फैक्टरी सेंसेस यानी कि हमारे स्मेलिंग पावर को भी इंक्रीज करता है। जिंक जो है वो एक इम्यूनिटी बूस्टर असेंशियल मिनरल होता है हमारी body के लिए, इसीलिए कोविड के टाइम में Zincovit बहुत सारे डॉक्टर्स इसको रिकमेंड कर रहे थे क्योंकि ये हमारी body को डिजीज़ से या यानी कि इन्फेक्शन या किसी भी बीमारी से लड़ने की क्षमता इंक्रीज़ करता है। Zincovit में जो विटामिन्स प्रेजेंट रहते हैं वो ना कि हमारी body में सिर्फ ऑर्गन्स को मेंटेन करते हैं बट हमें हमारी body में आरबीसी सेल्स को भी डेवलप होने में इंक्रीज़ करते हैं। और जो grape seed extract इसमें प्रेजेंट होता है वो एक anti-oxidant की तरह काम करता है हमारी body में, जो कि हमें यंग बनाए रखने में या किसी भी बीमारी से लड़ने के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। Zincovit को हम एज अ प्रोफाइलेक्टिक यानी कि किसी भी बीमारी होने से पहले भी दे सकते हैं या फिर थेरापेटिक use यानी कि ऑलरेडी कोई बीमारी है उसके ट्रीटमेंट के एज अ सप्लीमेंट भी हम Zincovit को प्रिस्क्राइब करते हैं। जिन लोगों को डायबिटीज़ सस्पेक्ट हो उनको भी Zincovit प्रिस्क्राइब की जाती है। जिन लोगों को weight loss करना हो उसमें भी Zincovit का बहुत हेल्प होता है। जो फीमेल्स ब्रेस्ट फीड करवाती हैं, Zincovit में प्रेजेंट विटामिन्स ब्रेस्ट फीडिंग के थ्रू बेबी के body के अंदर जा सकते हैं, जिसमें विटामिनोसिस की प्रॉब्लम हो सकती है बच्चे में, इसीलिए अपने पीडियाट्रिशियन या अपने गायनोकोलॉजिस्ट से ज़रूर कंसल्ट करें। जिन लोगों को किडनी की समस्या है, Zincovit के overdose से किडनी स्टोन्स हो सकते हैं, तो जो लोग डायलिसिस पे हो या क्रॉनिक लिवर या किडनी प्रॉब्लम हो उन्हें Zincovit लेने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए।
अगर आप अल्कोहल लेते हो तो Zincovit के साथ आपको एक्सेस स्लीपीनेस या ड्राउजीनेस फील हो सकती है। जिन लोगों को ड्राइविंग का प्रोफेशन हो उनको भी Zincovit लेने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि Zincovit के overdose से कभी-कभार आपको विजन प्रॉब्लम भी हो सकती है। वैसे तो ये सारे precautions बहुत ही माइन्यूट हैं और प्रॉपर प्रिस्क्राइब्ड मेडिकेशन लेने से या उसके डोज लेने से ये सारे मेजर्स आप दूर कर सकते हैं। Zincovit के फ़ायदे क्या-क्या होते हैं? Zincovit से भूख ज़्यादा लगती है, यानी कि आपके एपेटाइट को वो अच्छा बनाता है, और जिन लोगों को anaemia की प्रॉब्लम हो उनमें आरबीसी सेल्स के डेवलपमेंट में भी Zincovit बहुत काम आता है। Zincovit के कॉमन side effects क्या-क्या हो सकते हैं? नोजिया, वॉमिटिंग, एब्डोमिनल क्रैम्प्स हो सकते हैं, या फिर अगर आपने overdose ले लिया तो आपको विजन की प्रॉब्लम हो सकती है। वैसे तो Zincovit लेने से आपकी आई प्रॉब्लम्स भी दूर होती है, लेकिन अगर आपने प्रिस्क्राइब डोज या overdose ले लिया तो आपकी आँखों में प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं। Zincovit से कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी देखी गई है। ये सारे side effects जो होते हैं ये बहुत ही माइन्यूट लेवल पे होते हैं। वैसे तो Zincovit को स्टॉप कर देने से ये सारी कॉमन side effects दूर हो सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको लग रहा है कि आपके side effects परसिस्ट कर रहे हैं तो आपको इमरजेंसी में डॉक्टर से कंसल्ट करना बहुत ज़रूरी है। Zincovit का डोज क्या-क्या होता है? Zincovit डेली एक tablet ली जाती है, वो भी खाने के बाद। यूजुअली इसको रिकमेंड किया जाता है पोस्ट breakfast. अगर Zincovit का डोज आपसे मिस हो गया है तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है, आप अपने जो नॉर्मल डोज रेजिमेन है उसको फॉलो कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि आप Zincovit का overdose ना करें। Zincovit से रिलेटेड जो कॉमन क्वेश्चंस जो बहुत ही ज़्यादा डाउट्स होते हैं लोगों के, वो क्या हैं? जैसे कि क्या Zincovit hair fall में काम आता है? यस, Zincovit के साथ फॉलिक एसिड और उसमें प्रेजेंट जो जिंक होता है वो एक मैजिक मिनरल होता है जो कि आपके हेयर लॉस में या फिर आपके रिसाइडिंग हेयर लाइन में भी बहुत यूज़फुल हो सकता है। क्या Zincovit एक्ने यानी कि पिंपल्स में काम आ सकती है? यस, Zincovit में फॉलिक एसिड और जो antioxidant grape seed extract होता है वो आपकी body को यंग और नेचुरल रेमेडी फॉर पिंपल भी साबित हो सकता है। क्या Zincovit को डायबिटीज़ में हम प्रेस्क्राइब कर सकते हैं? यस, Zincovit डायबिटीज़ में हम दे सकते हैं। Zincovit में जो क्रोमियम प्रेजेंट रहता है वो डायबिटिक पेशेंट्स को बहुत यूजफुल होता है। क्या Zincovit किडनी प्रॉब्लम्स वाले लोग ले सकते हैं? नहीं, Zincovit के overdose से या Zincovit को प्रॉपर प्रिस्क्राइब डोज में ना लेने से हो सकता है कि आपको किडनी की समस्या आ जाए, इसीलिए ऐसे लोगों को Zincovit नहीं लेनी चाहिए। हाई ब्लड प्रेशर वाले Zincovit को ले सकते हैं क्योंकि Zincovit बहुत ही इफेक्टिव साबित होती है हमारे ब्लड लेवल को मेंटेन करने में। थायराइड अगर आपको है, अगर आपका थायराइड हार्मोन्स जो है वो अंडर एक्टिव है, यानी कि आपको हाइपोथायरॉयडिज्म की प्रॉब्लम है, तो हमारी body में जिंक एब्जॉर्ब नहीं होता। तो उस केस में अगर आप जिंक का सप्लीमेंट भी ले रहे हैं तो कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि वो हमारी body में एब्जॉर्ब होगा ही नहीं। तो थायराइड वाले लोगों को खासकर ध्यान रखना चाहिए जिंक लेने से पहले। कुछ दवाएं ऐसी होती हैं जो Zincovit के साथ ड्रग रिएक्शन देती हैं, तो उन दवाओं के साथ आपको Zincovit अवॉइड करना चाहिए। जैसे कि एंटासिड्स जो होती हैं उनमें कैल्शियम की वजह से Zincovit का जो जिंक है वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाता। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स जो इम्यूनोसप्रेसेंट्स होते हैं, यानी कि हमारी इम्यूनिटी को कम करते हैं, ऐसी बीमारियां जिसमें आपकी हाइपर इम्यून एक्टिव हो जाता है, उन कंडीशंस में हम कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स लेते हैं। और वही Zincovit जो है वो इम्यूनिटी बूस्टर है, तो ऐसी दवाएं जिंक के साथ हम यूजुअली अवॉइड करते हैं। सिप्रोफ्लॉक्सासिन जो एंटीबायोटिक है वो भी Zincovit के साथ नहीं ली जाती है। क्या Zincovit को डेली लेने से Zincovit की लत लग सकती है, Zincovit की आदत हो सकती है, या Zincovit को छोड़ने के लिए हम एकदम से छोड़ सकते हैं या उसके डोज को टेपर्ड करना ज़रूरी है? वैसे तो Zincovit को डेली लेने से उसकी आदत नहीं लगती है और अगर उसके डोज को आपने सडनली स्टॉप कर दिया तो भी उसके कोई Side Effects नहीं होते, क्योंकि Zincovit का कोई रिबाउंड इफेक्ट नहीं है। लेकिन Zincovit को बिना प्रिस्क्राइब्ड यानी कि सेल्फ मेडिकेशन नहीं लेना है, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करेंगे तो आपको Zincovit के दवाई के जो मैजिक पावर्स हैं वो आपको आपकी body में उसके रिजल्ट देखने मिलेंगे। यूजुअली ऐसा बोला जाता है कि इसका रिजल्ट आपको within seven days to fifteen days में Zincovit का असर आपको आपकी body में देखने के लिए मिलता है। I hope मेरा ये वीडियो यूजफुल था। अगर आपको Zincovit से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में बताएं। Thank you.